Hello traders, welcome to Abhay trading channel. तो मेरे को पता है कि बहुत लोगों का दिल बहुत ज़्यादा घबरा रहा है कि आज आ, मार्केट में मैंने कॉल दिया था होल्डिंग पर, बीटीएसटी पर। मैं लाइव रहता हूँ, आपको पता ही है कि आ, सुबह नौ बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक लाइव रहता हूँ। मैं आपको प्रॉपर एंट्री से लेकर एग्जिट तक मैं रहता हूँ आपके साथ। तो आज मैंने एक बीटीएसटी दिया था कॉल ऑप्शन पर, उसमें क्या नतीजा आने वाला है, कल किस लेवल पर ओपन होने वाला है, क्या मार्केट गैप अप देकर आपको प्रॉफिट में रखेगा या फिर बीटीएसटी फेल होने वाला है। सो चलो देख लेता हूँ, देख लेते हैं। और किस हिसाब से अगर किसी का पुट होल्डिंग है, मतलब किसी का भी जो भी यहाँ पर मान लो कि गैप अप होगा तो पुट होल्डर्स कहाँ पर एग्जिट करें, ये सारा चीज़ें मैं इस वीडियो में समझाऊंगा, ठीक है। बाय द वे मैं जो लाइव मार्केट में लाइव हाथ पकड़ के ट्रेड कराता हूँ, ठीक है, ऐसा कोई नहीं कराता इस मार्केट में, ठीक है। मेरे रूल्स होते हैं कुछ, दो चार दिन देखना उसके बाद समझ में आ जाएगा। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा टेलीग्राम लिंक है, मेरा INSTAGRAM लिंक है, आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर बैंक निफ्टी में देख लेते हैं। ओ ओ बैंक निफ्टी में देखने से पहले आपको दिखा देता हूँ। Okay by the way guys, जो मेरा लाइव का जो नोटिफिकेशन होता है ना कि Abhay Trading Live है, वो नोटिफिकेशन गाइस पता नहीं यूट्यूब चैनल नहीं भेजता है, बट आप एक काम कर सकते हो, जो सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब के पास में जो बेल बटन होता है ना, उसको दबाकर ऑल दबा देना। ऑल कर लोगे तो वो आम, आपको नोटिफिकेशन भेज देगा, ठीक है। तो यहाँ पर बैंक निफ्टी निफ्टी देखने से पहले एक बार देख लेते हैं कि डाउ जोन्स और नैस्डैक वगैरह कहाँ पर क्लोज किया। डाउ जोन्स जो क्लोज किया है अच्छा खासा डाउ जोन्स ने रिकवर कर लिया था, बट ये वाला जो एक नैरो जोन बनाया है, बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनाया है, आप देख सकते हैं इस जोन को ये तोड़ नहीं पाया है। डाउ जोन्स इस जोन को अच्छे से तोड़ नहीं पाया है, बट बहुत अच्छा यहाँ पर सस्टेन किया था तोड़ने के लिए ही, but it's okay, no issues. But S G X Nifty का देखा जाए तो S G X Nifty positive में क्लोजिंग दिया है, this is a good sign, ठीक है, this is a really good sign. मतलब अभी भी चल ही रहा है, <coughs> क्लोजिंग हो गया है, ठीक है। पता नहीं ये कब क्लोज करता है, चलता रहता है, चलता रहता है, ठीक है। कल फिर मार्केट ओपन होने से पहले देख लेंगे क्या लेवल होंगे, बट अभी के हिसाब से मार्केट ने ना अच्छा खासा तरीके से ना एस जी एक्स निफ्टी को अच्छे से टाइम दिया है। एस जी एक्स निफ्टी ने बहुत बार इस लेवल को तोड़ने की कोशिश किया है, आप देख सकते हैं ये वाले कैंडल्स जो है, ये वाले कैंडल्स जो है, ये वाले कैंडल्स जो है, बहुत ही बढ़िया तरीके से ये एस जी एक्स निफ्टी अच्छे से इसको तोड़ने की कोशिश किया, इस लेवल को तोड़ने की कोशिश किया है। सो ये वाला जो लेवल है, ये लेवल एस जी एक्स निफ्टी ने आ, बहुत अच्छे से तोड़ने की कोशिश कर रहा था। उस टाइम पर सिक्सटी रुपीज़ भी ऊपर था, सिक्सटी पॉइंट भी ऊपर था, उसके बाद अभी फिर ऊपर जाकर फिर नीचे आया है, बट सस्टेन कर रहा है गाइज। ये इंपॉर्टेंट है कि गाइज यहाँ पर सस्टेन कर रहा है, एस जी एक्स निफ्टी इस लेवल को सस्टेन कर रहा है, तो S G X Nifty most probably fifty rupees to forty rupees gap up हो सक, मतलब निफ्टी में अपना गैप अप होना है, ठीक है। साइडवेज टू गैप अप अभी फिलहाल कोई भी बियरिशनेस नहीं दिख रहा है, ठीक है, कि गैप डाउन हो जाए ऐसा नहीं हो रहा है, ठीक है।
बाकी वहाँ पर देखते हैं, ठीक है। बाय द वे गाइस, अगर आप टेलीग्राम पर आ, मेरे INSTAGRAM चैनल पर नहीं हो लिंक, तो INSTAGRAM पर लिंक हो जाओ, हर रोज़ मैं वहाँ पर आपके लिए चार्ट्स पोस्ट करता हूँ, ठीक है। चलो यहाँ पर देख लेते हैं, आम, हाँ निफ्टी पर, निफ्टी और बैंक निफ्टी पर देख लेते हैं, ठीक है। बैंक निफ्टी और निफ्टी पर देख लेते हैं। तो निफ्टी में आप देख सकते हैं कि ये जो लेवल मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है ये किस हिसाब से ड्रॉ किया है। लॉजिक समझा देता हूँ, लॉजिक क्या है इसके पीछे। लॉजिक ये है कि वन आवर के टाइम फ्रेम पर आप देख सकते हैं कि मार्केट ने बहुत ही अच्छे से ये वाले लेवल्स जो है बहुत अच्छे से इसने टेस्ट किया है, ठीक है। तो अभी फ़िलहाल मार्केट यहीं से नीचे नहीं गिरेगा, मार्केट का एक सेलिंग जोन है, ठीक है। उस सेलिंग जोन है, इस सेलिंग जोन तक जाना है मार्केट को, आज जाए या कल जाए, भले ही कल बियरिशनेस रहा मार्केट रहे मार्केट में, बट आपको यहाँ पर मार्केट जाता हुआ दिखेगा, ठीक है। मार्केट यहाँ पर आपको जाता हुआ दिखेगा, ठीक है। तो bank Nifty fifteen minutes time frame पर अगर दिखाऊँ ना, एक इस लेवल पर देखो, निफ्टी ने, निफ्टी का बात कर रहा हूँ, निफ्टी ने ये वाला लेवल बहुत अच्छे से, ये पूरा बियरिश कैंडल था। यहाँ पर मेरा साइकोलॉजी ये है, पूरा बियरिशनेस था भाई, यहाँ पर एक भी कैंडल का जो क्लोजिंग था पिछले के ऊपर नहीं था, ठीक है। बहुत बढ़िया यहाँ पर बियरिशनेस था, बट इन पूरे बियर्स को यहाँ से मार्केट ने उठाया, फेंका और नेक्स्ट लेवल अट्ठारह हज़ार को क्रॉस किया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि यार अट्ठारह हज़ार को ईजिली कभी भी क्रॉस नहीं किया गया है यार, बार बार अट्ठारह हज़ार से मार्केट नीचे गिरा है। अट्ठारह हज़ार इज़ अ सेलिंग जोन, और ये अब की बार इतना बढ़िया तरीके से एंट्री किया है ना, रिलायंस इंडस्ट्रीज ने हेल्प किया है, एच डी एफ सी ने हेल्प किया है। सो एक बहुत ही बढ़िया आउटकम आ सकता है गाइस कल आ, मार्केट में। आ, भले ही गैप अप गैप डाउन ना हो, बट मार्केट में शायद एक रैली हमें देखने को मिल सकता है, सत्तर से अस्सी सौ पॉइंट का एक रैली देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो हम उसी के हिसाब से अगर देखेंगे अट्ठारह हज़ार का लेवल आपको मिल जाए तो एंट्री कर लेना बस, ठीक है। अट्ठारह हज़ार का लेवल मिल जाए तो एंट्री कर लेना। स्टॉप लॉस भी अगर बढ़ा रखे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बट ये छोटा सा स्टॉप लॉस रखेंगे, बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रखेंगे। बीस पॉइंट का स्टॉप लॉस मतलब आपका आठ से बारह रुपये का स्टॉप लॉस आपका ऑप्शंस में मिलेगा, ठीक है। तो ये लेवल्स है हमारा अट्ठारह हज़ार एटी एट, eighteen thousand eighty eight को बिल्कुल मत भूलना गाइस, एटीन थाउजेंड एटी एट को बिल्कुल मत भूलना, बिकॉज वो वाला लेवल मार्केट उससे शायद तीन चार पॉइंट पहले ही गिर जाए, ठीक है, दस पॉइंट पहले ही गिर जाए, बट इसको कम मत आंकना, ठीक है, इसको कम मत आंकना। और निफ्टी बैंक निफ्टी का देख लेते हैं। बैंक निफ्टी पर अगर हम छोटे टाइम फ्रेम पर जाए तो छोटे टाइम फ्रेम पर मैंने ड्रॉ करके रखा हुआ है रीसेट लेवल्स। तो छोटे टाइम फ्रेम पर ट्रेड है हमारा इधर इस लेवल पर, देखो ये वाला लेवल आपको दिख रहा है, ये आज का दिन का पूरा टारगेट था, लेखा जोखा था, पूरा साइडवेज था मार्केट, मतलब आज कुछ मोमेंटम ही नहीं था, पूरा सस्टेन किया है, वॉल्यूम को उठाया है। पहले भी जब जब मार्केट साइडवेज रहता था, मार्केट ने देखो यहाँ पर इस लेवल को, यहाँ पर जो साइडवेज था मार्केट इस लेवल पर बहुत ही सस्टेन करने की कोशिश कर रहा था। पूरा दिन साइडवेज रहने के बाद ये ऊपर नीचे, ठीक है, साइडवेज रहता है तो मार्केट में एक बड़ा वॉल्यूम आता है, ये मेरे को कहना है, ठीक है। इस दिन देखो मार्केट साइडवेज था लगभग, ठीक है, तो अब की बार भी मार्केट साइडवेज है। कहीं अगर मार्केट ऊपर की तरफ बुलिशनेस रहा, अगर प्रॉपर गैप अप ओपन होता है तो हमें ना फिर इसी लेवल के रिटेस्ट पर एंट्री लेना है और टारगेट रखना है अपना 188 तक का, forty, forty one thousand four hundred eighty तक का 500 का टारगेट रखना है। कल ही हमें मिल सकता है 500 का लेवल, ठीक है, 41,500 का लेवल, 41,088 तक का लेवल आपको मिल सकता है। 41,488 का स्टॉप लॉस छोटा सा रखेंगे, इस वाले कैंडल्स के नीचे रखेंगे। लास्ट मोमेंट पर ये वाले कैंडल्स बहुत अच्छे थे, बट क्या करें यहाँ पर ना मार्केट अगर ओपन होते ही वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हो तो प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। इसका जो लॉजिक क्या है, लॉजिक देख लेते हैं एक बार, इसका लॉजिक देख लेते हैं एक बार। इसका लॉजिक जो है आपको, हाँ, ये अभी लगभग अपने ऑल टाइम हाई के आसपास है, सिर्फ और कुछ ही पॉइंट्स बाकी है, ठीक है। तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये देख लो गाइस, बहुत ही शानदार लेवल के अंदर बैठा हुआ है और बीच में है, तो मार्केट को यहाँ तक जाना है इसको, ठीक है। 41,500 को तोड़ नहीं पाया है, पिछले 2-3 बार से तोड़ नहीं पाया है। ये अब की बार अगर तो अब की बार तोड़ने के लिए ही आया है, ईजिली ऐसे ही नहीं आया है, ठीक है। अगर नहीं आता है तो फिर हम पुट पर चलेंगे, ठीक है। मार्केट में बहुत सारे, बहुत सारे रिपोर्ट्स आने वाले हैं, तो अब की बार भी शायद गिर सकता है, बट देखते हैं, ठीक है। आपको पता ही है पिछले बार फेड मीटिंग से पहले मैंने आ, मतलब पूरी दुनिया पुट पर जा रहे थे और मैं सिर्फ मैं अकेला था जो जिसने कॉल पर होल्डिंग करवाया था। सो थोड़ा सा मैं ना सेंटिमेंट पर काम करता हूँ, ठीक है गाइस, सामने वाले को समझने की कोशिश करता हूँ। So that's it guys, thank you so much मेरे साथ लास्ट तक लाइव देखने के लिए। अगर आप लास्ट तक यहाँ तक लाइव को देखे हो तो ज़रूर आप कमेंट करें कि हाँ सर मैं लास्ट तक लाइव को देखा था और uh, मैं आपको लव रिएक्ट करूँगा। Thank you so much, ये इतना ही कर सकता हूँ मैं आप लोगों के लिए, और बाकी तो मैं लाइव मार्केट में पूरा कोशिश करता हूँ, दम लगा देता हूँ। Thank you so much guys, good night, मिलते हैं।